इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा friends कि WhatsApp में read receipts क्या होता है और आप WhatsApp के रीड रिसिप्ट सेटिंग का यूज कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब आप WhatsApp में जाएंगे उसके बाद जब आप ऊपर यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद सेटिंग पर क्लिक करेंगे, उसके बाद जब आप यहाँ अकाउंट पर क्लिक करके जब आप यहाँ प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा read receipts का। तो ये सेटिंग क्या होता है और आपको इसका यूज कैसे करना है ये हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बड़ों से पहले गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए WhatsApp में read receipts होता क्या है। तो फ्रेंड्स होता क्या है कि जब आप अपने किसी भी फ्रेंड के साथ चैटिंग करते हैं तो फ्रेंड्स आप अपने फ्रेंड को जो भी मैसेज भेजते हैं तो फ्रेंड्स जब आपका वो फ्रेंड आपके मैसेज को रीड कर लेता है यानी कि पढ़ लेता है तो फ्रेंड्स आपके उस मैसेज के नीचे जो है दो ब्लू टिक लग जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस मैसेज के नीचे दो ब्लू टिक लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स जब आपका फ्रेंड आपके मैसेज को रीड कर लेता है तो उसके बाद तो उसके बाद उस मैसेज में दो ब्लू टिक लग जाता है। तो फ्रेंड्स WhatsApp में रीड रिसिप्ट से यही होता है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इसका यूज आपको कैसे करना है। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको होम पेज पर आ जाना है, उसके बाद ऊपर आपको ये थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग पर क्लिक करना है, अकाउंट पर क्लिक करना है, प्राइवेसी पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा रीड रिसिप्ट का। तो फ्रेंड्स अगर ये सेटिंग ऑन रहेगा तो फ्रेंड्स इससे ये होगा कि आपका फ्रेंड अगर आपको कोई मैसेज करेगा और जब आप उसके मैसेज को रीड कर लेंगे तो फ्रेंड्स उसके फोन में उस मैसेज के नीचे दो ब्लू टिक लग जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप इस सेटिंग को यहां पर क्लिक करके ऑफ कर देंगे तो फ्रेंड्स इससे ये होगा कि आपका फ्रेंड आपको कोई भी मैसेज भेजेगा तो फ्रेंड्स आप उसके मैसेज को रीड भी कर लेंगे यानी कि पढ़ भी लेंगे। तो फ्रेंड्स मैसेज को रीड कर लेने के बाद भी उसके मोबाइल में उस मैसेज के नीचे दो ब्लू टिक नहीं लगेगा जब आप रीड रिसिप्ट सेटिंग को ऑफ रखेंगे तो। और फ्रेंड्स अगर ऑन रखेंगे तो फ्रेंड्स वो कोई भी मैसेज करेगा और जब आप उसके मैसेज को पढ़ लेंगे तो उसके मैसेज के नीचे दो ब्लू टिक लग जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर ये सेटिंग ऑफ है तो ऑन करने के लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है, उसके बाद सेटिंग ऑन हो जाएगा। और अगर आप इसे ऑफ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करिएगा, उसके बाद ये सेटिंग ऑफ हो जाएगा। तो इस तरीके से आप WhatsApp के रीड रिसिप्ट सेटिंग का यूज कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।